नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कोमल है और आज मैं आपको पढ़ाऊँगी फेबियन समाजवाद। तो फेबियन समाजवाद क्या होता है? फेबियन समाजवाद एक तरह का लोकतांत्रिक समाजवाद है। इसका मानना था कि धीरे धीरे लोगों को एजुकेट करो और फिर एक दिन क्रांति करो। इनको पूंजीपतियों से कम, ज़मींदारों से ज़्यादा नफरत थी। फेबियन समाजवादियों का विचार है दोस्तों कि पूंजीवाद जो है उसको केवल एक मुठभेड़ में क्रांतिकारी मार्ग द्वारा परास्त नहीं किया जा सकता। इसके लिए पर्याप्त काल तक सोच विचार और तैयारी की आवश्यकता है। इनका तरीका विकास और सुधारवादी है। फेबियन समाजवाद के कुछ प्रमुख विचारक भी हैं दोस्तों, जिसमें से हैं एक सिडनी वेबा, ठीक है, Sidney Weber, Annie Besant, Bernard Shaw, Graham Wallas, ठीक है। तो ये सारे कौन है? फेबियन समाजवाद के प्रमुख विचारक हैं। जो नेहरू जी भी थे वो भी इससे बहुत प्रभावित थे, ठीक है। इनका उद्देश्य क्या था कि इंग्लैंड में धीरे धीरे लंबे धैर्यशाली संवैधानिक संघर्ष के द्वारा समाजवाद की स्थापना करना। आशा करती हूँ दोस्तों आपको अच्छे से ये समझ में आ गया होगा। Thank you.